क्या है। सबसे पहले स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि coaching वाले बच्चों को कैसे मैनिपुलेट करते हैं।
देखिए, coaching पहले तो है कि मैं एक बात बता दूं कि coaching है क्या और coaching ज़रूरी है, coaching ज़रूरी नहीं है, coaching मतलब अच्छा चीज़ है कि ख़राब चीज़ है, बहुत सारा बात है इसमें। सबसे पहली बात तो है कि ज़िंदगी में दो तरीके का एजुकेशन है, एक स्पेशलाइज्ड एजुकेशन है और एक नॉर्मल एजुकेशन है। तो जो स्पेशलाइज्ड एजुकेशन है उसमें जो टीचर होता है ना, उसको बहुत गहराई तक चीज़ों को समझना पड़ता है किसी को बताने के लिए, शायद उसी को कोच कहते हैं।
हम्म।
यूनिवर्सिटी, कॉलेज, इन सब में जो पढ़ाई होता है वो एक सिलेबस की तरह पढ़ाते जाते हैं, बच्चों के सक्सेस से ज़्यादा उनको मतलब नहीं होता है। लेकिन जब आपको गहरा, जैसे IIT एग्ज़ाम पास करना हो, आईएएस एग्ज़ाम पास करना हो, एमबीबीएस के लिए नीट पास करना हो, इन सभी परीक्षाओं में बहुत गहरा ज्ञान चाहिए और गहरा ज्ञान के लिए स्पेशलाइज्ड आदमी चाहिए। उसी को अब टीचर ना बोल के कोच बोलने लग जाते हैं और जहाँ कोच होता है उसको coaching कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो दो पहलू आपको दिखेगा, एक तो coaching ऐसा बदनाम चीज़ हो गया है कॉरपोरेटाइजेशन होने से, तो निगेटिव पहलू भी है, और पॉजिटिव पहलू है कि अभी आईएएस ऑफिसर जितने लोग बने होंगे इस साल, यूपीएससी क्रैक किए होंगे, IIT जेईई क्रैक करके IIT गए होंगे, एनआईटी गए होंगे, एम नीट एग्ज़ाम पास करके एमबीबीएस के लिए एडमिशन लिए होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे पूछेंगे कि तुम्हारे टीचर, जीवन का जो बेस्ट टीचर है वो कौन है, तो किसी coaching के ही टीचर का नाम लेगा, अपने स्कूल के टीचर का नाम नहीं लेगा।
हम्म।
तो coaching अच्छा है, कोच चाहिए लेकिन तो कोच के बिना तो बड़े-बड़े परीक्षाओं का तैयारी करने के लिए कोच अब coaching में भी हो सकता है, कोच किसी के घर में भी होता है, किसी का भाई हो गया, किसी के पिताजी ही इंजीनियर हैं, तो कोच तो उसको चाहिए, चाहे अपना कोई रिलेशन में निकल जाए और नहीं तो प्रोफेशनली वो जहाँ जाएगा वो कोच में होगा बेसिकली।
हम्म। हम्म।
तो coaching हो जाता है इस तरीके से। तो coaching एक कंपलसरी एलिमेंट है जिसको कोई नहीं काट सकता है। पहले लोग coaching सुनते थे तो क्रिकेट का कोच होता है, हर को देखेंगे तो कोच होता है।
हम्म।
वैसे ही अगर आपको IIT करना है, यूपीएससी करना है, नीट करना है, तो ये सब इतना स्पेशलाइजेशन है, घर परिवार में कोई मिलता नहीं है जो अब IIT का परीक्षा जो पास किया होगा वही ना IIT का कोच बन सकता है। नीट का परीक्षा पास किया होगा, जो IIT परीक्षा पास किया है, नीट परीक्षा पास किया है, वो सबका मार्केट वैल्यू बहुत हाई है, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख महीने का है। तो वही गाइड करने लायक आदमी है और वो कहाँ मिलेगा, तो फिर वो coaching में मिलता है। तो इस तरीके से coaching एक कंपलसरी एक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे बच्चों को जाना ही पड़ता है स्पेशलाइज्ड नॉलेज के लिए। लेकिन अब इसमें एक दूसरा पहलू यह है कि अब कई कोच ऐसे बहुत फेमस हो गए, जैसे कई टीचर फेमस हो जाते हैं तो उनके पास बहुत पावर आ जाता है, मॉनिटरी पावर, और मॉनिटरी पावर से वो इसको बना देते हैं बिजनेस।
हम्म।
बिजनेस वो चीज़ होता है जहाँ पे स्टूडेंट्स आएंगे, फ़ी पे करेंगे, आप टीचर को वेतन देंगे और अपना एक कॉरपोरेटाइजेशन बोलते हैं इसको, चलता है। तो यहाँ पे बड़ा गड़बड़, लोग ढूंढ रहे थे कोच, लेकिन कई कोच बीच में बहुत रिच हो गए और वो बेसिकली coaching चलाने लग गए, या फिर कई लोग जो बिजनेसमैन थे उनको नज़र आ गया कि अरे coaching में भी बहुत पैसा आता है, उस टीचर को हायर करो और प्रचार करो और बच्चा ले आओ, और ऐसा करके coaching बड़ा बिजनेस पॉइंट है। तो अभी कंट्री में coaching एक इंडस्ट्री ऐसे पनप पनप चुका है।
हम्म।
पर इसमें कई बहुत महत्वपूर्ण बात है जो शायद पेरेंट्स को, बच्चों को जानना ज़रूरी है, जिनमें मैं कुछ पॉइंट आउट करता हूँ। जैसे पहला पॉइंट है कि कोच चाहिए उसको, coaching में जाता है कोच के लिए। तो अब जब coaching में वो गया तो कई ऐसे जो जिनके पास बहुत पावर हो गया, जैसे जनरली coaching में जो कोच होता है ना, वो क्रिकेट टीम में भी देखेंगे तो दस बीस लोगों को कोच को, ट्रेनिंग देता है।
हम्म।
कहीं भी कोई म्यूजिक टीचर होगा तो दस बीस लोगों को म्यूजिक सिखाएगा। coaching में भी ऐसे ही होता है, पचास सौ लोगों से ज़्यादा कोई कोच सिखा नहीं सकता है।
हम्म।
दो सौ तीन सौ बहुत हो गया तो बहुत हो गया। तो अब क्या करते हैं कि जो लोग बिज़नेस शुरू किए हैं तो तीन सौ बच्चा को पढ़ाएंगे तब तो सब पैसा तो कोच लेके जाएगा, बिजनेसमैन को बीच में क्या आएगा।
हम्म।
वो क्या करते हैं कि इसको एक सिस्टम बनाते हैं और सिस्टम में एडवर्टीजमेंट करते हैं और coaching बना लेते हैं पच्चीस हज़ार बच्चों का, दस हज़ार बच्चों का। बहुत सारे भारत में भी coaching है जिसमें बीस पच्चीस हज़ार बच्चों का coaching चलता है।
हम्म।
अब बीस पच्चीस हज़ार बच्चों के लिए टीचर तो खूब चाहिए, तो पहला काम तो करेंगे कि बैच ही बना देंगे डेढ़ सौ दो सौ का।
हम्म।
अब डेढ़ सौ दो सौ के बैच में अब coaching नहीं होता है, वो बन गया अब लेक्चर सीरीज।
हम्म।
तो पहला घाटा तो यहाँ बच्चों को हो गया कि डेढ़ सौ दो सौ का अगर बैच है ना, तो कोच के पास गया था, वो बन गया स्कूल और कॉलेज, तो यहाँ धोखा हो गया।
स्कूल और कॉलेज।
नंबर टू, मान लीजिए कि डेढ़ सौ का भी बैच है और जो कोच पढ़ा रहा है वो बहुत एक्सपीरियंस, अनुभवी और बहुत दमदार आदमी है, तो उसका बात में एक सघनता होता है और सिखाता है।
हम्म। जी।
पर पच्चीस हज़ार बच्चों के लिए टीचर तो चाहिए ढाई सौ, और ढाई सौ टीचर कहाँ से लेके आएंगे?
हम्म। हम्म।
तो ढाई सौ टीचर जो एकदम बढ़िया टीचर है, बढ़िया कोच है, उसका वैल्यू सिस्टम बहुत हाई है, बहुत डिमांड है। स्कूल के टीचर जैसा नहीं होता है coaching में। स्कूल में तो बीस हज़ार, पचास हज़ार, पचहत्तर हज़ार सैलरी मिलता है बड़े बड़े स्कूलों में टीचरों को, लेकिन coaching में टीचरों को पाँच पाँच लाख तक मिलता है।
हम्म।
तो पाँच लाख उसको क्यों मिलता है? क्योंकि ऐसा कोच है कि वो बहुत सारा बात जानता है, इन डेप्थ साइंस जानता है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का गहरा ज्ञान है, तो उसको पैसा बहुत मिलता है। अब इतना पैसा वाला अगर ढाई सौ टीचर रखेंगे coaching वाले तो, तो बिक जाएंगे, उनका फ़ायदा क्या होगा?
हम्म।
तो वो क्या करते हैं कि फैकल्टीज़ उनके पास जो टॉप मोस्ट, जैसे ढाई सौ फैकल्टी है तो ढाई सौ में से पच्चीस तीस फैकल्टी खूब अच्छे रहेंगे उनके पास भी, और नीचे के दो सौ पच्चीस जो फैकल्टी है, मतलब टेन परसेंट अच्छे फैकल्टी और नाइन्टी परसेंट ख़राब फैकल्टी।
हम्म।
बच्चा एडमिशन लिया उस बड़े ब्रांड में सोच के कि टॉप फैकल्टी है तो ऐसा है, उसका रिजल्ट है, ये है, वो है, और नाइन्टी परसेंट बच्चे धोखा में आए, बेसिक चले गए।
हम्म।
तो एक पहला प्रॉब्लम है एक बच्चा गया था कोच के पास, कोच के नाम पे उसको एक नकली कोच मिला।
हम्म। नकली कोच।
उस जो जैसे मान लीजिए कि ढाई हज़ार बच्चे, पच्चीस हज़ार बच्चे एडमिशन लिए किसी coaching में, ढाई हज़ार को उन्होंने तो कोच प्रोवाइड कर दिया, पर साढ़े बाईस हज़ार बच्चे वो गए थे, वो भी बराबर फीस दे के गए थे, लेकिन उनके लिए कोच उपलब्ध नहीं है।
हम्म।
तो कोच क्या होता, सरल सरल teacher, simple B S C M S C कहीं से किए हुए हैं, पाँच साल दस साल से पढ़ा रहे हैं, आठ साल से पढ़ा रहे हैं, किसी एच ओ डी का नोट्स यूज़ करते हैं, वो नीचे नीचे में किसी को भी चला देते।
हम्म।
तो पहला ठगी हो गया, एक स्कैम हो गया बेसिकली।
स्कैम।
हाँ, स्कैम इसलिए कह सकते हैं कि जो बच्चा है नीचे वाला वो भी IIT तैयारी करने लायक नहीं था, पर एडवर्टीजमेंट के दम पे गलत गलत वादे करके कि तुम भी IIT कर सकता है, क्यों नहीं कर सकते, ऐसे मजाक है कि IIT कर जाएगा। बच्चा का दस साल का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, खूब मेहनती होना चाहिए, मेधावी होना चाहिए, तब वो IIT में बात आएगी कि होगा कि नहीं होगा। पर वो coaching में जो बिजनेसमैन बीच में आया या जो कोच ही खूब रिच होकर बिजनेसमैन बन गया था, उसने क्या किया एडवर्टीजमेंट में तरह तरह के, मेरे पास तो रैंक रैंक वन आया है, टॉप टेन आया है, ये आया है, वो आया है, तो तुम भी हो सकते हो, तुम क्यों नहीं, ऐसे बोल देते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जब ये किया तो तुम क्यों नहीं। तो हाँ, तो बारह साल का मान लीजिए पढ़ाई है, एक से लेकर बारह, तब ना IIT की परीक्षा देगा, और दस साल तक बच्चा कुछ पढ़ा नहीं।
बच्चे को दिखाया जाता है।
अब एक आध ऐसे एक्सेप्शन हो सकता है कि भाई दस साल तक उसको अच्छा एजुकेशन नहीं नहीं मिला इसलिए अच्छा नहीं किया। तो इस तरीके से एक स्कैम हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है कि जब उनका coaching का नाम हो जाता है तो अपने बजट में से एक बड़ा बजट, जैसे मान लीजिए कोई coaching 500 करोड़ पे है तो उसमें से उसने 30 परसेंट बीस परसेंट निकाल दिया, तो कितना हो गया, 500 करोड़ में से 10 परसेंट पाँच पचास करोड़ होता है, तीस परसेंट डेढ़ सौ करोड़ होता है।
हम्म।
अब डेढ़ सौ करोड़ आप जब एडवर्टीजमेंट में डालेंगे ना, तो भारत का हर नागरिक, जैसे कैसे पॉलिटिकल पार्टियां जब प्रचार करती है तो हर नागरिक तक पता चल जाता है कि प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री क्या कर रहे हैं, वैसे वो coaching डेढ़ सौ करोड़ जब डालता है एडवर्टीजमेंट में, आप किसी भी coaching का बैलेंस शीट देखेंगे तो एडवर्टीजमेंट के नाम पे थर्टी थर्टी परसेंट पैसा लगाया उन्होंने।
हम्म।
वो थर्टी परसेंट पैसा अगर एडवर्टीजमेंट पे लगा दिए, ज़रूर उनके नियति में कुछ ना कुछ खोट होगा। प्रचार पे पाँच दस परसेंट लगा सकते थे, जब थर्टी परसेंट प्रचार पे लगाया तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं से उसको खींचेंगे, तो उनका ब्रांड नेम बहुत हाई हो जाता है और वो प्रीमियम चार्ज करते हैं।
प्रीमियम चार्ज वो क्या है?
प्रीमियम चार्ज क्या होता है कि कोर्स का फ़ी मान लीजिए लाख दो लाख रुपए होना चाहिए, साल भर का लाख रुपए मान लीजिए, पर वो साल भर का पैसा ले लेंगे दो लाख, एक लाख का प्रीमियम चार्ज कर लेंगे।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो एडवर्टीजमेंट के दम पे बहुत ब्रांडिंग किए और बच्चा गया था कोच के पास, लेकिन वो अपने Insititute को इतना सजाए रखेंगे ना और ऐसा ऐसा सेंटर बनाए रखेंगे, मैनेजमेंट में ऐसे ऐसे लोगों को हायर करेंगे कि आप हिप्नोटाइज हो जाएंगे। उनका पूरा मैकेनिज्म हिप्नोटाइजिंग है और एडवर्टीजमेंट में रॉन्ग रिजल्ट भी शो करते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं कि रिजल्ट रॉन्ग है, पर उसका एक मैकेनिज्म है।
कैसे? हम्म। क्या?
वो क्या करेंगे कि जैसे मान लीजिए कि बच्चा ना coaching ढूंढना चाहिए।
हम्म।
अभी coaching बच्चा ढूंढ ले रहा है।
हम्म।
कैसे बच्चा ढूंढ ले रहा है? अब कोई बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है तो स्कूल में टॉपर है तो उसका नाम हो जाता है। वो कोई ओलंपियाड का एग्जाम दिया तो उसमें बिहार में फर्स्ट आ गया, तो सभी coaching वाले उसके घर पहुंच जाएंगे, तरह तरह के ऑफर दे के उसके अपने यहाँ रजिस्टर करवा ही लेंगे उसको।
हम्म।
रजिस्टर करवा के अब रिजल्ट आएगा तो बच्चा टॉपर है, तो टॉपर है तो ऐसे भी टॉपर है, तो वो आगे भी रिजल्ट उसका अच्छा आएगा, तो उसका तो अच्छा होना था।
हम्म।
अब उसका क्रेडिट coaching वाले लेंगे, बुराई भी नहीं, लेना भी चाहिए, ठीक है उसने वो इनरोलमेंट किया। पर उनके पास मान लीजिए कि टॉप हंड्रेड में रिजल्ट आया, टॉप टेन में रिजल्ट आया, लेकिन वो ये नहीं बताएंगे कि मेरे पास टोटल जितने बच्चे पढ़ते थे उसमें ninety nine percent, ninety eight percent बच्चों का क्या हाल हुआ।
क्या हाल हुआ?
स्कैम बेसिकली सपने बेच दिया उन्होंने, सपना दिखाया।
हम्म।
वैसे नहीं सरकार सपने दिखाती है कि मैं गरीबी दूर कर दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, और सब चंदा दो मुझे, थर्टी परसेंट का टैक्स तो सब लोग देते ही है, और उस पैसे से वो जो आ, मतलब सर्वेंट जैसे पॉलिटिशियन अपने आप को बोलता है, समाज सेवी, उसका देखेंगे तो बहुत महंगी गाड़ी में रहेगा, कपड़े एकदम बढ़िया रहेंगे, उसके बच्चे खूब हम विदेशों में पढ़ाई करेंगे, बिल्डिंग भी एकदम बढ़िया बंगलो रहेगा, लेकिन वोटर जो उसने चंदा दिया है उसके लिए वो एकदम गरीब हालत में रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेम चीज़ जैसे coaching में भी हो जाता है, बड़े बड़े वादे कि मैं तुम्हें IITian बना दूंगा, IITian को तो करोड़ों रुपए की सैलरी लगती है, इधर तो दो ही लाख रुपए की फीस है।
हम्म। और coaching ऐसे कुछ डायरेक्टर होते हैं उनको अपने आसपास चार पांच बॉडीगार्ड भी रखते हैं भोकाल के लिए।
हाँ, अब यहाँ यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो मैंने कहा कि कोच ढूंढते ढूंढते बच्चे coaching में जाते हैं।
हम्म।
कोच बढ़िया अपना उसका रुतबा बन गया, अगर उसने बहुत पैसे कमा लिए तो उसने coaching खोल दिया। अब कोच दो प्रकार के हैं। एक कोच तो बहुत हाईली क्वालिफाइड इंटेलिजेंट लोग हैं, और जो इंटेलिजेंट नहीं भी हो कम से कम कोच है तो उसका अपना एक वैल्यू सिस्टम है।
हम्म।
पर कोच अगर पलटी मार दिया बिजनेसमैन में, या बीच में कोच को किसी बिजनेसमैन ने उसको उसको पकड़ के उसको इन्वेस्टमेंट कर दिया, अब क्या होगा यहाँ पे कि वो किसी भी हद तक गिरेगा।
हम्म।
तो पहचान है बेसिकली भारत में IIT coaching चलाने वाले लोगों को दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। एक वो जो खुद IIT ग्रेजुएट है, फिट जी का डायरेक्टर IIT ग्रेजुएट है, विद्या मंदिर के डायरेक्टर IIT ग्रेजुएट है, तीनों भाई।
हम्म।
रेजोनेंस कोटा के फाउंडर वो भी IIT मद्रास से पढ़े हुए हैं।
हम्म।
कैरियर पॉइंट के भी फाउंडर माहेश्वरी जी हैं, प्रमोद माहेश्वरी, वो भी IIT दिल्ली से पढ़े हुए हैं। IITian पेस मुंबई में, उसके भी फाउंडर IIT दिल्ली से पढ़े हुए हैं। जितने IIT ग्रेजुएट हैं, हम भी IIT बॉम्बे से पढ़े हुए हैं, जितने IIT ग्रेजुएट्स जो coaching चला रहे हैं, इनका coaching थोड़ा सैद्धांतिक है, मैंने ऐसा देखा।
हम्म।
और जितने लोग जो IIT ग्रेजुएट नहीं हैं, इक्का दुक्का लोग हैं उसमें से भी जो सैद्धांतिक हैं, किसी कारणों से IIT नहीं पहुंच पाए होंगे, पर इंटेलिजेंट थे वो।
हम्म। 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 हम्म।
पर जो लोग इंटेलिजेंट नहीं थे और पैसे वैसे पावर के दम पे, इन्वेस्टमेंट के दम पे खूब बड़ा coaching बना लिए, वो तो धज्जियाँ उड़ाते हैं सिद्धांतों का, और उन वो रीच भी बहुत है बेसिकली।
हम्म। हम्म।
वो क्या करते हैं कि उनको इंटेलेक्ट वैल्यू तो उतना है नहीं, तो वो सोचते हैं कि मैं मुझे कैसे इज्जत मिले।
हम्म।
अब इंटेलेक्ट से तो इज्जत मिलेगा किसी को, और कोई इंटेलेक्ट नहीं है तो क्या करेगा वो? वो चार बॉडीगार्ड रखता है, वो गाड़ी महंगी से महंगी खरीदेगा, उसका हैसियत रहेगा बीस लाख की गाड़ी का तो गाड़ी खरीदेगा वो पचास लाख की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो गाड़ी से, बॉडीगार्ड से, अपने ऑफिस के सजावट से, ऐसे करके लोगों को प्रभावित करता है। तो ये बड़ा पहचानने का तरीका है कि आप इंटेलिजेंट कोच के पास जा रहे हैं तो आपको ये सब चीज़ वैसा वैसा नहीं मिलेगा, लेकिन जो इंटेलिजेंट कोच नहीं है उनके पास ये सब मिलेगा।
हम्म।
अब इसमें एक बड़ा महत्वपूर्ण बात है कि जो coaching, जो बहुत बिग वॉल्यूम के coaching के बारे में बात करें, जो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार बच्चों को पढ़ाता है, वो दो तरीके के हैं। या तो कोच खुद ही बिजनेसमैन बन गया, और नहीं तो कोई बिजनेसमैन उस कोच को पैसा दे के और अपना बिजनेस किया।
हम्म। हम्म।
ये दोनों ही कोचिंग्स में पावर एजुकेशनिस्ट, एजुकेशन प्रोवाइड करने वाले जो फैकल्टी होते थे उन पे भारी पड़ने लग जाता है। वो बिल्कुल वैसे ही जैसे मान लीजिए कि कोई एक नेता एकदम पढ़ा लिखा नहीं है और उसको ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और उसका जो सेक्रेटरी है एकदम आईएएस ऑफिसर है, उसको एकदम फाइल लेके वहीं पे खड़ा रहता है, पर पावर तो उसका चलेगा क्योंकि वो मुख्यमंत्री है या कुछ भी पावर में है।
हम्म। हम्म।
वैसे ही वो बड़े-बड़े बिजनेसमैन एकदम से हावी हो जाते हैं किस पे, एकेडमिशियन पे। स्कूलों में ऐसा हाल बहुत पहले हो चुका था।
हम्म।
स्कूलों के, सभी स्कूलों के मालिक को ढूंढेंगे तो पता चलेगा कि कोई तो उसका जो मालिक है वो कोई नेता है, वो कोई ब्यूरोक्रेट है, बहुत पैसे वाला आदमी है। और उसके स्कूल के जो टीचर्स लोग हैं उनके सामने, कई स्कूल के टीचरों को तो मैं जानता हूँ जो एकदम अंगूठा छाप है और खूब शानदार स्कूल चला रहे हैं, और अपने टीचरों का वो जांच नहीं पाते कि कितना कैसा पढ़ाता है, तो फीडबैक सिस्टम में तरह तरह का सिस्टम लगाते हैं।
हम्म।
बहुत हास्यास्पद है, मैं आपको क्या बताऊँ। ऐसे coaching में भी हो गया। तो coaching में कुल मिला के मैंने तीन चार पाँच पॉइंट पॉइंट को रखा।
हम्म।
एक तो coaching है क्या, तो coaching तो अच्छी चीज़ है, कोच तो चाहिए इन भारी परीक्षाओं के लिए, लेकिन coaching में कोच को अगर मिल गया कोई बिजनेसमैन, या कोच खुद ही पैसा वैसा कमा के और एक बिजनेसमैन बन गया, तो अब बाज़ार के सारे सिद्धांतों को पूरा करके उसका अब coaching coaching नहीं रह जाता है, वो गड़बड़ हो जाता है।
coaching है। हम्म। हम्म।
तो क्या करेगा, एडवर्टीजमेंट में अच्छा पैसा डालेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर में अच्छा पैसा डालेगा। आप देखेंगे स्कूलों का बिल्डिंग चमक रहा है, पर स्कूल के बिल्डिंग में पढ़ाने वाले टीचर्स का सैलरी पूछेंगे तो बहुत छोटा-छोटा सैलरी रहेगा। तो ऐसे करके वो कोचिंग्स को डाल देते हैं। तो बिग ब्रांड्स नेशनल लेवल पे वो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार बच्चों को पढ़ाते हैं और छोटा-छोटा संख्या मतलब पाँच दस परसेंट टीचर्स अच्छे होते हैं, बाकी टीचर सब यूं ही होते हैं। एडवर्टीजमेंट करते हैं, प्रीमियम चार्जेस करते हैं, फिर उसके बाद एक हिप्नोटाइजिंग मैकेनिज्म रखते हैं अपने उसमें कि भाई कैसे करके जो बच्चा मेरे पास आया उसको मैं इतना दिखा दूँ, अपने केबिन में सजा के रखेंगे टॉप रैंकर्स का, और वो देख के बच्चा सोचता है कि मैं भी कर जाऊँ।
हम्म।
तो ये भी एक रॉन्ग मीन है। और दूसरा क्या मैंने देखा कि कई बार ऐसे होते हैं कुछ टीचर्स की आ, आ, मतलब जो बच्चा जानते हैं वो टीचर क्या, हर कोई जान रहा है कि ये बच्चा IIT नहीं कर सकता, और उसको IIT करवाने का सपना दिखाना एक तरीके से मैं उसे स्कैम की श्रेणी में रखता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारी बातें हैं।
जी हाँ, बहुत ही गहरी बात इन्होंने कहा है। जो बच्चा टेंथ तक एवरेज स्टूडेंट रहा है उसे IIT का ख्वाब दिखाया जाता है, नीट का ख्वाब दिखाया जाता है और उस बच्चे को शामिल कर लिया जाता है IIT कैटेगरी में और नीट कैटेगरी में। व्यापार के नाम पर कई बड़े-बड़े होर्डिंग शहरों में देखने को मिल जाएंगे, चाहे patna हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे कोटा हो, चाहे भारत के कोई शहर हो, जिनका बड़ा-बड़ा होर्डिंग, बड़ा-बड़ा बैनर लगा होगा तो समझ लीजिएगा कि उसमें कुछ झोल है। और जो शिक्षक अच्छे होते हैं उनका होर्डिंग नहीं मिलेगा, नहीं ब्रांडिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि उनका काम ही सर्वोपरि होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।